बॉलीवुड एक्टर सलमान खान की गर्लफ्रेंड रही एक्ट्रेस somy ali खान पाकिस्तान से फ्लोरिडा पहुंची और फ्लोरिडा से जब वो बॉलीवुड में आई तो सलमान खान को देखते ही प्यार कर बैठी। लगभग 8-9 सालों तक दोनों ने एक दूसरे को डेट किया। दोनों का प्यार परवान चढ़ा लेकिन शादी के मुकाम तक नहीं पहुंच सका। रिश्तों में दरार तब आई जब aishwarya rai की एंट्री हुई। कहा जाता है कि इसे छुपाने के लिए सलमान ने अपनी फिल्म hum dil de chuke sanam के डायरेक्टर संजय लीला भंसाली से भी झूठ बुलवा दिया था। आगे जाकर सलमान और ऐश्वर्या का भी रिश्ता नहीं चला, लेकिन सलमान से सोमी की दुश्मनी जरूर हो गई। ये दुश्मनी इतनी बड़ी कि सोमी अब सलमान के दुश्मन गैंगस्टर lawrence bishnoi से जूम कॉल पर बात करना चाह रही हैं और कह रही हैं कि ये उनके फायदे की ही बात होगी। क्या है सच्चाई सोमी के इस मैसेज के पीछे, जिसे लॉरेंस के फायदे की बात बता रही हैं खुद सोमी? आज के चर्चित चेहरा के इस खास एपिसोड में बात somy ali और सलमान के अधूरी प्रेम कहानी की और फिर ऐश्वर्या के चलते हुई उनकी दुश्मनी के बारे में। नमस्कार, मैं हूं कीर्ति और आप देख रहे हैं News Tak. somy ali पेशे से एक एक्ट्रेस, मॉडल, डिजाइनर और सोशल वर्कर हैं। कई सालों से अमेरिका के फ्लोरिडा में रह रही हैं। सेक्स ट्रैफिकिंग के खिलाफ उन लोगों की जिंदगी में बदलाव लाने की कोशिश करती हैं जो संघर्ष कर रहे हैं। इस बीच सोमी का पोस्ट वायरल हो रहा है जो सलमान के दोस्त baba siddiquie के मौत के बाद चर्चा में आ गया है। सोमी ने साबरमती जेल में बंद lawrence bishnoi को सोशल मीडिया के जरिए सीधा मैसेज दिया और लिखा, नमस्ते लॉरेंस भाई, सुना भी है और देखा भी है कि आप जेल से जूम कॉल कर रहे हो, तो मुझे आपसे बात करनी है। मुझे बताएं कि कैसे ये हो सकता है। हमारी पूरी दुनिया में सबसे पसंद की जगह राजस्थान है। हम आपके मंदिर आना चाहते हैं पूजा के लिए, लेकिन पहले आपसे जूम कॉल हो जाए और कुछ बातें हो जाए। यकीन मानिए ये आपके फायदे की ही बात है। अपना मोबाइल नंबर दे दीजिए, बड़ा एहसान होगा आपका, शुक्रिया। सोमी ने जिस तरह से ये मैसेज लॉरेंस के लिए छोड़ा है उसे देख लग रहा है कि शायद सोमी लॉरेंस के सामने सलमान का कोई राज खोलने वाली है। लेकिन कई यूजर्स का मानना है कि वो अपने इस मैसेज से लॉरेंस को रोस्ट करने की कोशिश कर रही हैं। भले ही सलमान और सोमी का रिश्ता अच्छे टर्म्स पर खत्म ना हुआ हो, सोमी समय-समय पर सलमान पर निशाना भी साधती रहती हूँ, लेकिन इस मामले में सोमी पहले भी सलमान का बचाव कर चुकी हैं। सलमान के घर अप्रैल में हुई फायरिंग के बाद सोमी ने सलमान खान का बचाव करते हुए एक इंटरव्यू में कहा था, अगर आप किसी को मारने का प्रयास कर रहे हैं या फिर उस पर गोलियां चला रहे हैं तो आप लिमिट क्रॉस कर रहे हैं। साल 1998 में सलमान बहुत छोटे थे। मैं बिश्नोई जनजाति के प्रमुख से अनुरोध करती हूं कि वह इससे भूल जाएं और आगे बढ़ जाएं। अगर उन्होंने कोई गलती की है तो मैं उनकी ओर से माफी मांगती हूं और कृपया उन्हें माफ कर दें।
Salman Khan actress somy ali के साथ 8-9 सालों तक रिलेशनशिप में थे। सोमी और सलमान ने 90 के दशक में फिल्म बुलंद में काम किया था। सोमी इस फिल्म से डेब्यू करने वाली थी। इस फिल्म की शूटिंग 80% तक पूरी हो चुकी थी। मेकर्स उन्नीस सौ तिरानवे में फिल्म को रिलीज करने वाले थे, लेकिन फिल्म के प्रोड्यूसर रफीक काजी को हार्ट अटैक आ गया, जिसके बाद ये फिल्म पहले अटकी और बाद में डब्बा बंद हो गई। सोमी और सलमान की लव स्टोरी भी काफी इंटरेस्टिंग है। पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान के कराची में 25 मार्च 1976 को जन्मी सोमी अली एक समय में बॉलीवुड में छा गई थी। सोमी का जन्म बेशक पाकिस्तान में हुआ, लेकिन उनका बचपन अमेरिका के फ्लोरिडा में ही बीता। विदेश में रहने वाली 16 साल की छोटी सी लड़की ने जब पहली बार सलमान खान की फिल्म मैंने प्यार किया देखी, तभी उन्हें सलमान से प्यार हो गया। सोमी ने रातों रात सब कुछ छोड़कर भारत आने का मन बना लिया। मां की नाराजगी भी उन्हें भारत आने से रोक नहीं पाई। माया नगरी आने के बाद somy ali ने कई फिल्में की। उनकी खूबसूरती के चलते उन्हें फिल्म भी आसानी से मिलने लगी। सोमी ने बॉलीवुड में अपने छोटे से करियर में लगभग 10 फिल्में की और सभी में लीड एक्ट्रेस बनकर पर्दे पर नजर आई। उनकी पहली फिल्म अंत थी, जिसमें उनके साथ सुनील शेट्टी नजर आए थे। फिर एक दिन ऐसा आया जब somy ali की मुलाकात उनके दिल पर राज करने वाले सलमान खान से हुई। दोनों में दोस्ती हुई और फिर प्यार। बात शादी तक पहुंची, लेकिन 8-9 साल तक चलने वाला ये रिश्ता तब टूटा जब सलमान की जिंदगी में aishwarya rai की एंट्री हुई। सलमान और ऐश्वर्या के रिश्ते की खबरें फिल्म hum dil de chuke sanam की शूटिंग के दौरान 1999 में शुरू हुई थी और तभी सलमान और सोमी का ब्रेकअप हो गया। कहा जाता है कि सलमान सोमी के साथ शादी तक की प्लानिंग कर रहे थे। दोनों के रिश्ते को खत्म हुए 2 दशक से ज्यादा का समय बीत चुका है, लेकिन somy ali आए दिन अपने और सलमान के रिश्ते को लेकर नए-नए दावे करती रहती हैं। कुछ समय पहले उन्होंने टाइम्स now को दिए एक इंटरव्यू में बताया कि aishwarya rai के कारण दोनों का ब्रेकअप हुआ था। somy ali ने बताया कि जब संजय लीला भंसाली की फिल्म hum dil de chuke sanam की शूटिंग चल रही थी, तभी ऐश्वर्या और सलमान की नजदीकियां बढ़ रही थी। उन्होंने एक दिन शूट पर सलमान को फोन किया, लेकिन उनका फोन नहीं उठाया सलमान ने, जिसके बाद सोमी ने भंसाली को फोन किया। उन्होंने फोन उठाकर कहा कि सलमान अपनी फिल्म का एक शॉट दे रहे हैं। ये बात सोमी को कुछ समझ नहीं आई और उन्होंने भंसाली से पूछा कि अगर वो एक शॉट दे रहे हैं तो आप फिल्म को डायरेक्ट क्यों नहीं कर रहे हैं, मेरा फोन कैसे उठा लिया। यहाँ संजय लीला भंसाली फंस गए थे। उन्हें समझ नहीं आया था कि क्या कहें और बाद में aishwarya rai सलमान के जिम आने लगी थी, जहां वो somy ali के साथ रहते थे। सोमी ने इस इंटरव्यू में बताया कि सलमान और मैं गैलेक्सी के ग्राउंड फ्लोर पर रहते थे, जहां हमारा जिम भी था। hum dil de chuke sanam के दौरान सलमान और ऐश्वर्या के बीच जो रिश्ता पनप रहा था, उन्हें इसके बारे में पता चल रहा था।
अंदर के लोग उन्हें सारी जानकारी देते थे। सोमी को समझ आने लगा था कि उनका सलमान की जिंदगी से जाने का समय आ गया है। सलमान खान से ब्रेकअप के बाद वो 1999 में अमेरिका के फ्लोरिडा चली गई, लेकिन उन्होंने अभी तक शादी नहीं की है। काले हिरण के शिकार के मामले में सलमान खान को लगातार धमकियां मिल रही हैं गैंगस्टर Lawrence Bishnoi से और उनके गैंग से। लेकिन इस बीच somy ali का ये पोस्ट Lawrence Bishnoi के लिए एक मैसेज है या फिर एक तंज क्या है ये तो खैर सोमी ही जानती है, लेकिन यूजर्स जो हैं वो लगातार इस मैसेज को टॉन्ट बता रहे हैं Lawrence Bishnoi पर कि वो कैसे जेल में बैठकर वीडियो कॉल पर बात कर ले रहे हैं। फिलहाल चर्चित चेहरा में somy ali पर बताई हमारी ये कहानी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं और आगे आने वाले दिनों में आप किस चेहरे को लेकर चर्चित चेहरा के खास एपिसोड में देखना चाहते हैं, पूरी जानकारी उस विषय के बारे में हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इस तरह की खबरें आगे भी देखने के लिए बने रहें News Tak के साथ।